दोस्तों, सहजन या मुनगा को इंग्लिश में ड्रमस्टिक कहा जाता है। यह सब्जी सबसे ताकतवर और पोषण पूरक आहार है। इसे आम भाषा में मुनगा भी कहते हैं। इसकी फली ही नहीं बल्कि जड़ से लेकर फूल, पत्ती, तना, गोंद, हर चीज बहुत उपयोगी होती है। आयुर्वेद में सहजन के बहुत से उपयोग बताए गए हैं। इसके सेवन से 300 रोगों का उपचार संभव है। सहजन में संतरे से सात गुना अधिक विटामिन सी पाया जाता है। इसमें गाजर से चार गुना अधिक विटामिन ए और दूध से चार गुना अधिक कैल्शियम पाया जाता है। सहजन में पोटेशियम और प्रोटीन भी अधिक मात्रा में पाया जाता है। सहजन में केले से तीन गुना अधिक पोटेशियम और दही की तुलना में तीन गुना अधिक प्रोटीन पाया जाता है। स्वास्थ्य के हिसाब से सहजन की फली और पत्तियों में carbohydrate, protein, calcium, potassium, iron, magnesium, vitamin A और भी प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। सहजन के सेवन से कई बीमारियों को ठीक किया जाता है। इसका बॉटेनिकल नाम मोरिंगा ओलिफेरा है। दोस्तों, सहजन को स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है। तो चलिए आज हम आपको सहजन खाने से होने वाले फायदों के बारे में बताते हैं। नंबर वन, सहजन की पत्ती बहुत उपयोगी होती है। इसका काढ़ा बनाकर पीने से गठिया, साइटिका में शीघ्र लाभ पहुंचता है। इसकी जड़ का काढ़ा भी साइटिका में चमत्कारी प्रभाव दिखाता है। मोच होने पर भी सहजन के पत्ते को पीसकर सरसों का तेल डालकर आंच पर पकाएं और मोच के स्थान पर लगाने से बहुत जल्दी लाभ मिलता है। नंबर टू, सहजन की फली की सब्जी खाने से जोड़ों का दर्द, गठिया जैसे रोगों में भी लाभ होता है। इसके ताजे पत्तों का रस कान में डालने से कान दर्द ठीक हो जाता है और इसकी सब्जी खाने से गुर्दा और मूत्राशय की पथरी भी निकल जाती है। नंबर थ्री, इसकी जड़ की छाल का काढ़ा पीने से पित्ताशय की पथरी में लाभ होता है। इस काढ़े में आप सेंधा नमक और हींग डालकर भी पी सकते हैं। सहजन की फली का सेवन करने से बुढ़ापा दूर रहता है और इससे आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। नंबर फोर, सहजन के पत्तों का रस बच्चों के पेट के कीड़े निकालने में भी मदद करता है और उल्टी दस्त भी रोकता है। यह ब्लड प्रेशर और मोटापा कम करने में भी कारगर होता है। इसके नियमित सेवन से हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर सकते हैं। नंबर फाइव, इसकी छाल के काढ़े से कुल्ला करने पर दांतों के दर्द और मसूड़ों के दर्द में आराम मिलता है और दांतों के कीड़े नष्ट होते हैं। नंबर सिक्स, सहजन का फूल पेट के रोगों और कब्ज को ठीक करने में काफी सहायक होता है। इसकी पत्ती नेत्र रोग, मोच, साइटिका और गठिया आदि में उपयोगी होती है। इसकी छाल का सेवन भी साइटिका, गठिया और लीवर रोग को ठीक करने में लाभकारी होता है। यदि आपको कब्ज रोग की समस्या है तो इसकी छाल को पीसकर इसमें शहद मिलाकर पीने से कब्ज रोग खत्म हो जाता है। ये मोटापा को कम करने में भी सहायक होता है।
नंबर सेवन, सहजन के पत्तों की सब्जी खाने से भी कब्ज रोग दूर होता है और इससे मिर्गी के दौरों में भी लाभ होता है। इसकी पत्ती को पीसकर लगाने से घाव और सूजन ठीक हो जाते हैं। नंबर एट, सहजन का बीज भी बहुत उपयोगी होता है। इसके बीज से पानी को काफी हद तक शुद्ध किया जा सकता है। इसके बीज का चूर्ण बनाकर पानी के साथ सेवन किया जाता है। पानी में घोलकर ये एक प्रभावी नेचुरल क्लोरिफिकेशन एजेंट बन जाता है जो पानी के सभी बैक्टीरिया को नष्ट करता है और पानी को शुद्ध करके पेयजल के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। नंबर नाइन, सहजन के गोंद को जोड़ों के दर्द और दमा रोग में भी उपयोगी माना जाता है। आज भी कई जगह ऐसी मान्यता है कि सहजन के प्रयोग से वायरस से होने वाले रोग जैसे चेचक आदि को भी ठीक किया जा सकता है। नंबर टेन, सहजन के फूल को पानी में उबालकर उसकी भाप लेने से शरीर की जकड़न कम होती है। सहजन में कैल्शियम की मात्रा अधिक होती है, जिससे हड्डियां मजबूत बनती हैं। नंबर इलेवन, गर्भवती महिलाओं के लिए भी इसका जूस काफी फायदेमंद होता है और डिलीवरी में होने वाली समस्या से राहत मिलती है। नंबर ट्वेल्व, सहजन में एंटीऑक्सीडेटिव गुण पाए जाते हैं। यह टाइप टू डायबिटीज, हृदय की समस्या और अल्जाइमर जैसी बीमारियों से छुटकारा दिलाने में काफी फायदेमंद होता है। और लास्ट है नंबर थर्टीन, सहजन का सूप पीना सबसे अधिक फायदेमंद होता है। इसमें विटामिन सी के अलावा बीटा कैरोटीन, प्रोटीन और कई प्रकार के पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये मैग्नीशियम, पोटेशियम और फाइबर में भरपूर होता है। ये शरीर के पूर्ण विकास के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी जरूर शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.